हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ सेवई से बनी हुई बर्फ़ी। आपने सेवई की खीर तो बहुत बार खाई होगी, आज हम कुछ अलग ही बनाएंगे इससे, जो बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होगा। इसे सिर्फ 10 मिनट में आप बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ पर हम ये सेवई लेंगे, मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाती है। बारीक वाली सेवई है, ये पहले से ही भुनी हुई होती है। अगर आपके पास भुनी हुई सेवई नहीं है तो आप चिंता मत कीजिए, इसको थोड़ी देर आप घी डाल करके भून लीजिए। इसको हम इस तरह से बिल्कुल बारीक बारीक छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लेंगे, ज़्यादा लंबे पीसेस नहीं रखने, वरना तो हमें जो भूनेंगे इसको दिक्कत आएगी। इसी तरह से छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लेना है। ये तकरीबन एक कटोरी से थोड़ा सा ऊपर ही होंगे, ये इतनी सेवई है। यहाँ पर मैंने एक चौथाई कटोरी जो भर करके ये बादाम लिए हैं, इसको भी हम मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे और इसको हम थोड़ा सा दरदरा ही पीसेंगे, सिर्फ एक मिनट के लिए, एक दो बार बंद करेंगे और चलाएंगे। इसी तरह ही करना है। देखिए यहाँ पर एक आधा बादाम का टुकड़ा दिखाई दे रहा है, सिर्फ इसी तरह से हमें बादाम जो है पीस लेना है। अब हम एक पैन को गरम करेंगे और इसमें दो चम्मच के करीब हम देसी घी डालेंगे। जैसे ही हमारा घी जो गर्म हो जाएगा, इसमें हमने जो सेवई तोड़ कर रखी थी हम इसमें रोस्ट कर लेंगे। ये कम से कम हमें 30 सेकंड ही रोस्ट करनी, ज़्यादा देर नहीं करनी, क्योंकि हमारी जो सेवई पहले से ही भुनी हुई है। अगर आपकी सेवई पहले से भुनी हुई नहीं है तो आप इसे एक दो मिनट के लिए रोस्ट कर सकते हैं। जैसे ही हल्का सा हम इसको भून लेंगे। यहाँ पर मैंने ये आधा कटोरी के करीब डेसिकेटेड नारियल लिया है। ये मार्केट में बड़ा आसानी से मिल जाता है। इसको भी हम इसमें इस तरह से एक मिनट के लिए पका लेंगे। जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा, इसमें हमने जो बादाम पीस कर रखे थे वो भी इसमें डाल देते हैं। बस इसको भी हमें अच्छे से इसमें मिक्स करना है और सिर्फ एक मिनट के लिए इसको अच्छे से चलाते हुए पकाएंगे। यहाँ पर गैस की फ्लेम को हमें लो ही रखना है और लो फ्लेम पर हम इन सभी चीज़ों को पका लेंगे। अब यहाँ पर जैसे ही हमारी सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स होगी, हम इसको अलग से एक बर्तन में निकाल लेते हैं। जो हमारा मिक्सर है इसको हम अलग से एक बर्तन में निकाल लेते हैं और इसको हम ठंडा कर लेते हैं। इसको हमें इतना ठंडा करना है कि हाथ से हम आसानी से इसको छू सके। इस तरह से चलाते हुए हम इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा कर लेते हैं और जिससे कि सारी चीज़ें अच्छे से इसमें मिक्स भी हो जाएंगी। और यहाँ पर देखिए ये जो चीज़ें हमारे अच्छे से ठंडी हो गई। यहाँ पर मैंने तीन चौथाई कटोरी के करीब जो है मीठा लिया है, ये पिसी हुई चीनी है। इसको हम अच्छे से सारी चीज़ों में मिक्स कर लेते हैं। अगर मोटी मोटी डलियाँ इसमें दिखाई दे रही हैं जो, इसको भी हम हाथ से तोड़ लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। और देखिए यहाँ पर जो मैं ये सारा बूरा है इसमें अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। यहाँ पर हमारा जो मिक्सर है अच्छे से सारी चीज़ें इसमें मिक्स हो गई हैं और जो मीठा वो भी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको हम एक साइड रख देते हैं। अब यहाँ आगे हम तैयारी करते हैं।
पैन को दोबारा रखते हैं। इसमें हम एक चम्मच के करीब ही पिघला हुआ घी लेंगे और अभी हमने गैस की फ्लेम जो उसको ऑन नहीं किया है और आधा गिलास इसमें हम दूध डालेंगे और ये हमने रूम टेम्परेचर पर ही दूध लिया है। अब इन दोनों को अच्छे से मिक्स होने के बाद यहाँ पर मैंने आधा कटोरी के करीब मिल्क पाउडर लिया है। अब इसको हम बिना गैस जलाए ही इसको अच्छे से दूध और घी में मिक्स कर लेते हैं। अगर हम पहले ही गैस ऑन कर लेंगे और ये चीज़ें हैं, इसमें गुठलियाँ पड़ जाएँगी और अच्छे से मिक्स नहीं होगा। यहाँ पर हमारे जो मिक्सर है अच्छे से घोल तैयार हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर लेते हैं और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे दो तीन मिनट के लिए इसी तरह से लगातार चलाते हुए पकाएंगे, जो हमारा मिल्क पाउडर बड़ा जल्दी पककर तैयार हो जाता है। देखिए यहाँ पर थोड़ा गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया। इस स्टेज पर हम जो हमारा सेवई का मिक्सर तैयार किया था हमने वो इसमें डाल देते हैं। यहाँ पर सेवई का मिक्सर हमें थोड़ा थोड़ा करके डालना है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बाकी बची हुई सेवइयाँ भी इसमें हम डाल लेते हैं और इसे भी हम अच्छे से इसमें मिक्स कर देते हैं। और यहाँ पर याद रखिए गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम फ्लेम ही रखेंगे और इसको लगातार चलाते रहना है। दो तीन मिनट बाद ही जो है जमने की कंसिस्टेंसी में आ जाता है, एकदम से बर्फ़ी के जमने की स्टेज में ये पैन को छोड़ने लग जाता है। दिखाई दे रहा ना कि ये अच्छे से पक चुका है और ये पैन को छोड़ने लगा है। सिर्फ इसको हम एक मिनट के लिए और पकाएंगे। यहाँ पर हमारा जो घोल है अच्छे से तैयार हो गया। अब इसको हम अलग से एक बर्तन में निकाल लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक प्लेट ली है, इसको मैंने पहले से ही घी से ग्रीस कर लिया था। इसमें हम इसे फैला देते हैं। देखिए जैसे ही हार्ड हो जाता है, दिखाई देता है कि ये अच्छे से पककर तैयार हो गया। अब इसको हम इस तरह कटोरी से हेल्प से इसको फैला लेते हैं, क्योंकि कटोरी से फैलाना इसको बड़ा आसान हो जाता है। और इसको हम फैला करके रख देते हैं। इसे एक घंटा के लिए रूम टेम्परेचर पर ही रख दीजिएगा। अगर आपको ज़्यादा जल्दी तो आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। एक घंटे बाद देखिए जो हमारा मिक्सर है अच्छे से सेट हो गया है। इसको हम कट कर लेते हैं और इसको जो भी शेप देना चाहते हैं आप, बड़ा छोटा ट्रायंगल जो भी आप उस हिसाब से काट लीजिएगा। मैं इसको इस तरह से काट लेती हूँ और देखिए मैं आपको दिखाती हूँ बर्फ़ी कितनी अच्छे से सेट हुई है। अगर आप इसे फ्रिज में रखोगे और भी अच्छे से सेट हो जाएगी। ये मैंने जल्दी ही निकाल ली थी। देखिए तोड़ के दिखाती हूँ कितनी अच्छे से जमे। खाओगे आप खुद बना के देखोगे जब पता चलेगा कि कितना टेस्टी है। अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, bye.